नमस्कार मैं हो असोग बर्मा आप देख रहें टीबी टुंटी नूज पर खबरों का सिल्चला लगातार जारी है बने रही है हमारे साथ लिए गई जब हमने पैसा नहीं तो रिता जादव देख दोरा लगोरला पर वाय की गई और मुश्यकार बादाया बचाईफ आपर दाखतार बला पर पर घड़नें पर बैठ गया है वो इस मामले में जब CMO इंदर दरान तिवारी से वाज़ित के गई तो उन्हें बताया कि मामले जाहां जिप्टिर CMO को सफ़े गई थी अभी दक उन्हें रिपोर्ट नहीं दिया है जाहां जिपोर्ट मिलते ही क्यारवाई की जाएगी अपने परिशे देते हुए बताईए आज यहां पर आप अपना प्रिक्स में हुए इसने क्या मामला अम्तेन सागर मोदनवाल बजार में मेरा घर गरम मतलुको सत्रा तारी को भावी का डिलवरी था अरोला हस्पिटल में हम लोग लाए थे जो बाराव भरती कर दिये रीता यहां ड्यूटी थी उन्होंने भरती किया उसके बाद उन्हों कहा साकुसल बच्चा पैदा हो जाएगा तो हम लोग विश्वास में थे लेकिन उन्होंने विश्वास घात किया जो बच्चे की थैली थी तीन विजे फट गई हम लोग ने इन से कहा कि आप छोड़ दीजि किसी बड़े हास्पिटल में ले जाएंगे ला वाला देते उए यहां भर दबरदस्ती इन्होंने रोक लिया मुसके बाद हम लोग निकाले ले गये फूलपुर प्रइवेट हास्पिटल में प्रइवेड हास्पिटल में बच्चा साकुसल पैदा हुआ लेकिन उसको हम ल सब्सक्राइब परिबार में होता आज मेरे साथ हुआ कि किसी आउस समाज के साथ होगा हम नयाय चाहते हैं कि ऐसे करमचारी यों को बिभागी कारवाई करते हुए हम सब को न्याय मिले भारती जंदा पार्टी तो भारती जंदा पार्टी को रहते हुए भी आपकी सुनवाई नहीं हो रही है लेकि अभी तक लीपा पोती जो विभागी करमचारिय लेकिन हमने सबको करके आउगत कराया था माने मुखमंत्री जी को माने पाठक जी को स्वास्वंत्री को लेकि अभी तक नहीं मिला लीपा पोती के चक्र में अब क्या बताया जाए जीला पर्रसासन और जीला स्यमो वविभाग दोरा लेकर ड़ाजमंगलवार को भाजपनेता प्रियम शाकर मैदन वाल धरने पर बैठ गए मेडिया स्वाचित के दौरह नो ने बताया कि श्वाप नर्स रितायादा दोरा हम से पैसे की मांग की गई जब हमने पैसा नहीं दिया तो रिता जादा दौरा घोरला परवाय की गई और मुझे अपने प्राइवेट अस्पताल में चिचावर बचा को ले जाने का दवा बनाया गया हम लोग चिचावर बचा को उसके प्राइवेट अस्पताल पर नहीं ले गए हैं वह इस मामले में जब सीमों इंद्रद्रान तिवारी से वाजित के गई तुरों ने बताया कि मामले जहांज डिप्टेश सीमों को सफ़े गई थी अभी दा कुरून रिपोर्ट नहीं दिया है जहांज रिपोर्ट मिलते ही क्यारवाई की जाएगी अपने परिशेर इसके हुए बताईए आज यहां पर आप अपना प्रिक्ष्ट हुए थी क्या मामला है अम तेन सागर मोदनवाल बजार में मेरा घर ग्रम मतलुको 17 तारीक को भावी का डिलवरी था अरोला हास्पिटल में हम लोग लाए थे जो बारा बजे हम लोग भरती कर कि आप छोड़ दीजिए अगर आपकी बच्च की बात हो तो आप करिए नहीं तो आप छोड़िए क्योंकि जच्चा बच्चा का सवाल है तो इन्हें नों छोड़ा नहीं आड़ बच गया पैसे के चक्कर में इन्हों कहा कि 12,000 रुपिय आप तैयार करिए मैं आप परदस्ती यहां से निकाले ले गए फुलपूर प्राइबे इस पीटल में अब लेगने भरती किया बच्चा साकुसल पैदा हुआ लेकिन बच्चा गंदा पानी पिलिया था फिन उसको आम लोग रहन वो हास्पिटल दीपक पांडे के बहरती किए वहां 24 घंट भरती था बच्चा इस्पाहर लोगया है क्वाम लाए रिता यादों के चक्क्र में कंद पैसों के लिए जिस मानों का शत्तर साइव है और वाथ चंद पैसों के लिए दो ने हमारे dirti a-2 ने हमारे बतीजे के जान ले अब भारती जन्दा पार्टी हे में क्या सत्ता में भारती जन्दा पार्टी को रहते हुए भी आपकी नहीं हो रहे हैं हुआ हमने कराया था लेकि अभी तक लीपा पोती करने के चक्र में लगें है तो आप आपने क्योंकि आपकी सरकार है आपको धर्ना पर बैठना परता है हमारा अविभावा काजमगड में नहीं है लेकिन हमने सब को इस पिस पोस्ट करके आउगत कराया था माने मुखमंत्री जी को माने पाठाग जी को स्वासमंत्री को लेकि अभी तक नहीं नहीं मिला लीपा पोती के चक्कर में अब क्या बताया जाए जीला परसासन और जीला सेमों विभाग द्वारा पोलिस अदिक्षक अदुरागारी ने भीते दिनों तर्वा थाना शुत्री में लूट वजिनेती देजिसी वारदातों का अंजाब देने वाले गिरों कि सरकेना समयता ने बदमासुई ग्रप्तारी करने वाले तर्वा थाना प्रभारी समयतीन लोगों को आती सो रहानिय पोलिस अदिक्षक अदुरागारी ने इस अती सराहनिय कारे के लिए मंगलबार को तर्वा थाना प्रभारी बसंतलाल मुख्य आरक्षी प्रमोद यादव्यूम परवीन कुमार को प्रसस्ति पदर देकर सम्मानित किया रानी के सराहि पूलिश ने कि सुचछ का अगवा कर दुसकर्म करने वाला बेल्ककी कर अपदहर किया है इसके साथ दुसकर्म भी किया है तर पूलिश जोसी आरे बसंतले श़यक्रा कर लिया देने वाले की गिरिफतारी हुई है इसके संबन में अपरपुर सदिक्ष नगर सुलंदर आलने जान कारदी हैं सुनिए थाना मुआरकपुर पर आबू उसामा नाम के व्यक्ति के गिरिफतारी देश द्रोही वराष्ट द्रौात्मक बातों का प्रचार प्रसार करने वाले व्यक्ति के संपर्ख में रहने के कारण धारा 108 CRPC के अंतरगत की गई है वह इसे भारी धनराशी से पाबंद कराया गया है ये व्यक्ति सबाउदीन नाम के व्यक्ति के साथ संपर्ख में था जिसकी पूर्व में ATS के द्वारा गिरिफतारी की गई थी पुलिस के द्वारा सबाउदीन से संपर्थ में रहने वाले अन्य व्यक्तियों की भी तलाश है वा शीगरी उनको ग्रिफतार कर वेधानिक कारवाई की जाएगी उपरकास राजबर के बयान जिसमें उन्होंने कहा था कि पस्मानदा मुस्लिम बीजेपी के वोडर है पर देखी टिप पड़े कर नूरूल होदा पर देख सिवा देख राश्री वल्मा कमसिर्पी राजबर ने बयान जिए कि सपा बस्पा कॉंग्रेस मुसल्मान को तरा कर मुसल्मान अब समझदार हो गया है वह जान रहे कौन दोस्त कौन दूस्मन अब बीजेपी के वर जा रहे हैं तो क्या लगता है देखिए वह बीजेपी की भासा बोल रहे हैं नाकपूर से जो सोसा छोड़ा जाता है अलग-अलग टीम के लोग लगाए गये हैं उसके और उसको वह बीजेपी को खुश करना चाते हैं इसलिए कि वहां से रिजेक्ट हो चुके हैं अब फिर से वहां सलेक्ट होने के लिए इस तरह की भासा का इस्तेमाल कर रहे हैं और सब लोग सिर्फ केंद्र बिंदू मुसलिम ही क्यों है मैं आप से सवाल कर रहा हूं क्या मुस अब हमारा पोल्टिकल प्लेटफार्म तयार है उल्मा काउंसिल के रूप में पीस पार्टी के रूप में माईयम के रूप में अब हम अपना नेता भी बनाएंगे अपना जंडा और डंडा तयार कर चुके हैं अब जिसको बात करना है वो हमारे नेतित्तों से बात करके सिष्टम में आए जो नेतित्तों हमारा कहेगा हमारा समाज उसको अबोट करेगा यहां तक कि अब भाजपा की जो लोग बात कर रहे हैं कि पासमांदा को रिजहाने के लिए तो भाई अगर पासमांदा की इतना ह हमधर्द है वी जेपी तो 8- inclusion 341 से जिस तरीके से 1956 में amendment कर के शिक दलीतों को आरच्छार दिया नब्बे में 22 को आरच्छार दिया उसी तरीके से एक amendment करें और amendment करके पासमान्दा दनार्चों को 32AD से धार्मिक प्रतिबंद हटाए और हमारे दोस्ती में न सही तो कम से कम नहरू जी के दुस्मनी में ही सही उस आर्टिकिल को से प्रेसिडेंशियल आडर हटा दे ताकि उसका लाब सब लोग ले और मुस्लिम समाज का वोट कौन कहां जाएगा यह राजभर जी नहीं तह करेंगे यह मुस्लिम लीडर् प्रेसिडेंशियल आडर हमारे दोटापों का रखे पुरुणिक मार सिंग थाना तरवाजन भाजन को माजन और तर्टेश में तीस राने कारे के लिए प्रस्टिकल सम्मानत किया गया है आजनक बर सगडी तरश्टिकल शतर की स्तित मारना एरा विद्याले जियनपुल पर परचें चातरों को नवीन चातरों ने दी फेरवेल पार्टी हुए विवी धकार क्रम विश्ट चातरों को उप्रदेकर सम्मानत किया गया मंगलबार के सामचार बसे मारन एरा विद्याले के परिसर में अख्या गयारमे के चातरों ने बारमे के चातरों को फेरवेल पार्टी दी इस तोरान प्रवंदक निश्चल राए व प्रचारिया अलपलवी राए ने सरसोती के छेतर पर दीप प्रजोनर कर कायट किरम का श चातरों को शुब कामनाय दिया और कड़ी मेंनत वा परिसरम के लिए प्रचातरों के लिए प्रचातरों को शुब कामनाय दिया मैं अपना पुला परिशे रखाई है मेरा नाम पल्लवी राह है मैं मौडरन राहर से किंडे स्कूल की प्रिंस्पल हूँ आज हमारे स्कूल में क्लास 12 के बच्चों का विदाई समार हो का कारकरम आयोजित किया गया है जिसमें क्लास 11 के बच्चे उन्हें अपनी विविन स विदाई हो रहे हैं जिन बच्चों की विदाई हो रहे हैं उन्हें से सिर्फ हम यही कहना चाहेंगे कि आगे उनके 12 वोड के एक्जाम है जिसे वह बहुत ही महनत के साथ क्वालिफाई करने का प्रयास करें क्योंकि इससे उनका जो फ्यूचर है वो डिपेंड करेगा और आजम गुड के सब्सक्राइट के जेन पूर नगर पंचाहत की कुरेश नकर और समता नकर और अजाद नकर में विद्ध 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 धारकों को क्या वाइसी की अपडेट मगलवार की दिन दू बजे सिट्टों क्रेशकुमार आदों कि नेदिर तुमें तुसाचे वियंता गौपाल सिंग अकास गुपता ने विदूद विभा की टेम के साथ खुरेश नगर सम्ता नगर आजात नगर में ब्रहमड कर एक फरवरी से पंदर फरवरी बश्वर्वरी बश्वरेश तक के वाई से अपडेट के लिए चल्दर अभियान के ताहित घर कर प्रते की विदूद कनेक्शन धारी को अपना के वाई सी अपडेट करने के लिए चागरू किया है इस तुरान उन्होंने बताया कि वाटसेप मेल पर विदूद विल पहुंचे कि जिसे लोगों को शुब दा मिलेगी इस तुरान उन्होंने 145 विदूद कनेक्शन धार को का कि अपडेशन जिसमें जो है लोगों के घर घर जाकर कि प्रटेक कनेक्शन पर मॉबाइल नबर अपडेट कराना और वैदी उनका ई-mail आईडी है इमेल आईडी कराना और वाटसप टमबर अपडेट कराना जिसे उनको हर महीने उनके वाटसप पे बिल मिन जा है उनके करें ताकि उनको बिल समय से मिले और अपना बिल हर मेने जमा करते रहें पशी संदेज रहें रहें हैं अधरोलिया में संचालित होई हड़ी एस्पताल को पेड़ित द्वारा दोबारा शिकायत के जाने पर आज से मंगलवार को पुरे एस्पताल को सीज कर दिया गया ओप गविनदपुर गाउन वासी विरिंदर मौरियने मुख्यमंतरी हिलफ लाइने मुख्यमंतरी चिकसा मुख्य चिकसा अधिकारी आजमगर साहित कई सक्षमाधिकारियों को शुकायती पतर दोग्रातरोलिया में संचाली स्चुछन कर यादों के हड़ी स्पताल पर आरूप लगाया था कि उसके बच्चे के हाथ में फैक्चर था ओग चिकिसक द्वारा गलत विलाज करने के एकानल प्राथी को काफिक ट्नाइ जिलने पड़ी और अपने बच्चे का इलाज करने में लाख रुपएगा फुक्तान करना पड़ा जिसमें चिकिसक की घोर ला परवाही प्राथी का इस अंधर में फन्रे दिन पहले मुंकि चिकासाधिकाइ एक निर्देश पर अस्पिताल के खिलाफ प्राप सिकायत्य पत्रों का मौचए पर जाकर रस्तह्य ही नेक्शनकिया जिसकी रिपोर्ट मुंकिνच जिकारी आजमगल को भीजी गई थी जिसके संदर्वे मुकेश के साथिकाई के निर्देश पर उप मुकेश के साथिकाई डक्टर यूगेंदर प्रसाद अत्रवलिया स्वास्थ विभा की टीम के साथ सुशंकर यादो के हट इस्पताल के ओबीडी को सीज़ कर दिया गया जिसके सामने डक्टर तिरपाथे का ब मौके पर शुकायत करता है विरंदर महुर्या भी मौजुद रहे तथा अस्पिताल सील होने पर अपने संतुष्टी जाहर के इस मौके पर स्वास विभागी टीम के साथ जरेक शक्रफी आलम समित पुरुस कर्मी भी मौजुद रहा है यह सुनाता है कि उप्षिकर साथिकार पुना अज फिर खिर दोबारा सील करना पड़ा है विरेंदर महुर्य ग्राम कोश गोविन कुप खाना त्रविया जीडा आजम गए आपकी सिकायत पर आज फूद पुना एडिशनर स्यमों यहां आये थे और किन किन कमरों को सील किया कि आप संतुष्ट हैं हां हम संतुष हैं हम चाहते हैं इसी तरह हर एक आदमी के साथ न्याय मिले और इनके न्याय पराडाली से हम तुरी तरह संतुष्ट हैं और भावी जीवन में हमारे किसी भाई बंदू के साथ ऐसे लापरवार और बिना डिग्री धारत डाक्टर किसी के साथ गोर अपराद मैं करें ऐसे पराधियों के बारे मैं यही कहना चाहूंगा कि लोगों के साथ कड़ी से कड़ी सकते से सकत कारवाई की जाए जिए किसे कमरे सील किये गए आपकी मौजूद्गी में पांच कमरे और एक गैलेरी इसी आप संतुष्ट हैं पूरी तरह से संतुष्ट हैं आडिय की प्राण कि मैं बचे का इलाच कैसे कि बहाद से खरावाऊं का यही मेरी सबसे बड़ी दिक्ट वाड़ी ख़बर आपको आपको आजम गट जनपत की मेनकर से दिखा रहे हैं जारा राश्ट्री खासरुक्षा दिनियम दर्टेरा योजना के अंतर्गत भारसर कारदोर अन्तोदे त फातर के सीड़ कारद धारकों को 2 रूपए पृति किलोग्राम की दर्ट जिखा दिनियम दर्टेरा के अतर्कत अक्षा दित अंतुजय कि जाने की ख्राइजाने किस्ति में काड़ धारा कुराइश्ट्यों खाद सुरुक्षाती नियम दर्टेरे के अंदर के अक्षादी तजानते हुए तथा पात अग्रस्ति लाबार्टियों को एक जिनूर दर्टी से गामी एक वर्स तक उचित तर्विक्रताओं दोरा नेसुल खादान फर तदर्ट तरह था इसके बाबर ट्रॉक्षालक से पूछा कि कि खदान का मोझे रहा के लिए उचित तर्विक्रताओं को परसान करते हो ट्रॉक्षालक से तर्टेरे का कि खदान काटा करके दिया जाता है गई बात किराए की तो यह दे कोई बिचवरी यह किरा लेता है तो गोट दार्द नो देख राया आजमगड़े हिंदी उर्दू सहित्य मंज द्वारा प्रख्यात साहितिकाई उत्य प्रदेश इंदी संस्तान द्वारा पुर्शकर जग्दीश प्रशाद वर्नवाल कुंद की नीची अवास रेलोशिट्य प्रशाहित्य मंज की साहितिका पांडे ने कहा कि साहिति मंज का उदेश जैनपत के उन साहितिकारों का वियों का सम्मान करना है जिनके अपनी लेखनी से जैनपत आजमगड़ का नाम रोशन किया है शायरता जस्मीने देश भक्ति से उत प्रूत रचना पड़ी इसके प्रांत मेहंद्र मृदुल जैस हि इंद रोहित रही ने अपनी कविता सुना कर माखलों खुश्ण मा बना दिया अपने सम्मान से विभूत प्रख्यास साहितिकार चकदीश परसाद बर्नवाल ने कहा कि साहिति मंज ने जो हमारे सम्मान किया इसके प्रतिव हैं अभाद प्रकड़करताओनों ने अपनी प्रतिश परसाद आता है हम महर से जब सवालों के सही उत्तर नहीं मिलते मुझे वह गाओं का भीगा हुआ गर याद आता है तो हतीकत बात है जो गाओं में प्रेम था जो पुराना घर था रोही जी का रहे थी जो है मित्ती का घर था उसमें चत्नी चावर्ण हम लोग खा प्रताते हो रही है यह चिंता का भी सए उस पर मने लिखा था कि आजम भूक और विरुजगारी से बेकार बैठे हैं उधर बच्चे जन मिलेने के लिए तयार बैठे हैं उधर बच्चे जन मिलेने के लिए तयार बैठे हैं काउन बचाएगा इस देश को जब रच्छक ही बच्छक बन जाए हमारी संसर में कितने कतलों की जीमेदार बैठे हैं दफन हो रही देश की जत एक ऐसी अन होनी है एक अवला को लूट लेने के लूटेरे बेसुमार बैटे है आज लूट का जमाना है कहीं वोटों की लूट तो कहीं नोटों की लूट जिदर आप जाएंगे लोग बिबस और लाचार बैटे है और देशी इसकदर ख़वनाग जमाना आ गया संजय मंदिरों में भी मवत वातन के खरीदार आप जो आपने सम्मान दिया है वह उनका प्रोसान बढ़ाने का काम किया है अवाज भी आपकी इच्छा रहती है कि हमारे आजमगर के कभिसायर है उनको प्रोसान दिया जाए उनको मंच दिया जाए तो चाता किसी कर्ण की मुझे को पंक्तिया यादा रही है ऐसे विद्वान मरिशी सर्विस में रहते हुए भी आपने जो साहित को एक नई दिशा दिया आजमगड को अज मेरी पॉंजी से आजड़ी पॉंजी से भेट हुए चाटा जिसको लगातो दिन होई थी लाटकाट हम लोग गए थी तो वह साहित की प्रंक्तियां चाटा जीको पर सतीक बैठती है कि जब तबियत उधास रहती है तो आखों में प्यास रहती है और भीड में भी रहकर भीड में भी रहकर काम करने वालों की तराजा कौन साहित के लिए काम कर रहा है तो मैं चाटा जी क्यों बड़े ही अधब के साथ मैं आपसे गुजारिस कर रहा हूं कि आप आश्र बचन अपना देंगे हिंद्री उर्दु साहित मंच ताकि आपका आश्र बाद मिलेगा त आश्र आजमी बैठे हैं जेहन सिंगिंत बैठे हैं मैं सिंग विदुल हैं रोहित हैं और आप यादो जी हैं तो बड़ा अच्छा लगा आप लोगों ने कावे पाठ भी किया और मैं तो यही कहूंगा कि भोश में भी अच्छी कविताय लिखें और इसके साथ साथ कुछ गद्य की और भी कोन मुख हो लगुकता है कानिया है कुछ और कारे करें जिससे जन्पद अस्थानी अस्तर पर आप न बने बलके प्रदेश अस्तर पर राशी अस्तर पर आप का नाम भूजे हिंदी और उर्दू दोनों क्षेत्र में देखें आजम बड़का बहुत योगदान करा है कि मैंने अपनी पुस्तक में हिंदी के सहाइतिकारों पर भी प्रकास डाला है उर्दू के भी सहाइतिकारों पर प्रकास डाला है शिबली सहाब यहां बहुत बड़े विद्वान हुए है कैफी सहाब यहां के थे ही यह ते साम हुसें साब गद्य में पार तो उनसे मेरी चर्चावी उर्दू साहित के बारे में तो आजमकर करका उर्दू साहित है जो एक बड़ा ही सम्रिज्ज साहित के है ताज आज में यहां बैठे हैं लिखते हैं बढ़ियां मैं तो इनसे भी अपिक्षा करूँगा कि और अच्छी रिचनाए लिखें जिसे व निजामबाद की आस्वात रहते थे वो उनके पिता जी यहां सिपाही थे निजामबाद में निजामबाद में ही हुआ है और शिक्षा दिक्षा भी आजमगर में ही हुई है तारम भी फिर इसके बाद वो बाहर वग यह हकेमी हकेमी पढ़े हैं तमाम शिक्षाएं उन्हो तो इसने उन्होंने मज़ूर सुल्तानपुरी अपना नाम रख लिया था फिल्म से जुड़े आजिमगड में उनका जन्म हुआ था फिल्मों में हजारों गी थे उनकी बड़ा नाम रहा है और यहां के कैसे ही शायर थे वह भी कहीं बाहर कही थे लेकिन मुबारकपुर में जन्म हुआ था क्या नाम था मैं मरने के दुआएं क्यों मांगू जीने कि तमन्ना कौन करे इस दुनिया में आप ख्वाही रहा थे उनका प्लाच्छा यह है अब मैं नाम जन्म आप लोग विशेष तोर से आपसे बड़ी अध़क्त सांग उजारिक कर रहे हैं कविता कव गीत गाओ, तुनाओ, तुनूगा सदा, प्रेम पच पर चलो, मैं चलूगा सदा, क्या बात है, हर खुशी है समर्पित तुम्हारे लिए, तुम खिलो फूल सा, मैं खिलूगा सदा, क्या बात है, क्या बात है, दूसरों के ही सुक में है अपना भला, राश चिंतन में लगना ही जीवन कला, प्रीति मंदा की नीमे नहाते चलो, ऐसा उपक्रम रचो मन जाए खला, एक ऐसे ही संसार की कलपना, जिसमें हो हर समिशे सुगर अलपना, निया एक चित रहो दिश्टी घोचर जहां, आज ऐसे ही भाव, कि अन्पद में कई दुनिक के साथ लांच हुआ जूम स्कूटर दुनिया में मोटरसाइकलर स्कूटर के सबसे बड़े निर्माता ही रो मोटो कारप्ट ने उत्पादों के आदूने की रोन की करम अक्रामक और अरनित को बरकार रखती हुए नई स्कूटर जूम को लांच कि स्कूटर जूम स्कूटर जूम स्कूटर मोबाइल चार्जिंग और अराम का वेहतरी स्यूचन है जिसमें पहली बार वेडिंग लाइट प्रोजेक्टर एलिडी हैडलाएं ब्लोटूथ कनेक्टिविटी फूल डिजिटल इस्टूमेंट क्लेस्टर एम एस और काल आलर्ट रियल टाइम ऐलेज की इंडिकेटर जो फ्यूल इंडिकेटर साइड इंजन काट आफ और सर्विस डिमानडर सामिल है चूम स्कूटर तीन वार्यइंट शीट डर्म और कास्ट टिश्क में आता है हेरो चूम स्कूटर स्थे देश भर में हेरो मोटरकर पके ृडलर्शिप इस मौके पर इस्टर रिट्रिबूटर के मालिक खालित नजीर मेनेजर रहमतुला खान हीरो मोटो काप की ट्रेटरी मैनेजर आड़िप निजामिया और अनिस्टाफ मौझूद रहे सबसे पेला मारी स्पेशल गैश्ट नक्षमी शुकला मैं और इनके स्टाफ कमर सागट को यहां पर साथ ही मारी कंपनी और मिश्टा खानिश साथ मनेजर रहमतुला कान और अपने और स्टाफ का सागट करता हूँ फिरोदार 110 सी सग्मेंट में अच्छा जूम स्कूटर के साथ है श्टाफ करते है यहां पर एक लाइट गिया हुआ है जो आज तक कि शूटर माहे लिए लेकि यहां पर लाइट का बतलब क्या है जैसे गार रिट टर्ण करते है तो इंडिकेशर मों देते ही गार गुमानी खबर बदोई जिले से हैं जहां नगर के आसपास शित्र में चोरी उचक्का के लिए घटना आये दिन पर दिन बढ़ती जा रही है इसी गड़ी में एक बार फिर को पिगज नगर के काली महाल इस तुथ हनवान गड़ी मंदरी में लागा दान पेटी के ताला तोड़कर बने चोरो ने हजार रूपे उड़ा दिया बत्या जाता है कि इसके पुरो भी हनुआ गड़ी मंदरी की दान पेटी के ताला तोड़कर चयां जो फ्याल नहीं हुआ इन दिनों अगर में चोरी का सिलसला जारी है दो दिन पुर्वा अनुप जैस्वाल की बाइक चोरी हो तीजितर अवाड नमबर बारा से मारूतिय कार्सवार चोरों ने आधी रात को बकरी चोरी कर लिया जो घटना से सी टीवी में कायद हो गया इस चोरी की भी चरचानगर में बनी हुई है अनमानगडी कमीटी की जगतिश्वर जैश्वाल कभी मुदनवाल संजे साहू सुरच पंडा प्रदीप मोगिया आज़े गुप्ता पिंड्यू साहत लोगों ने पूलिस की खारप्राली संद्राज़ की चाहिर करते है प्रदर्शन के पूलिस देखे मांगे एक रतकाल पू कि रांपूर में मंगलबार को प्रवनिर धायत कारक्राम के अंदर गत किसान यूनिन के बेंदर तरे किसान क्लेटिट रांपूर पर साथा साथा वद्धान पर लगाई का इपावंधी हडाने की मांग खोले कर प्रदर्शन कर अपड़ जिला दिकारी वित वराजस वहेम स इंको पांच से तुड़ गयापन सोपा इस उसर पर राइश्ट्रिय मासाची उस्मान अली पासा ने कहा कि जिला प्रदर्शन की सानों को पूरी तरह बरबाद करने का मंद्शपर बनाया है जबकि जनपद में कई फैक्ट्रिया रोजाना कई लाग मेट लिटर जल का दोह का तर जल जमिन सोख लेती है और वह वापशी बुखर्व में चला जाता है जबकि फैक्ट्रियों द्वारा जब जल का दोहन के जाता है तब जल नाले के रास्ते दूर हो नदियों में बहा दिया जाता है लेकिन किसी भी फैक्ट्री पर कोई पाबंद नहीं लगाई जा जाने की मांगे मनला एक्ट्मिनस चोहां ने कहा कि मिलेट यानि मोटे अना जैसे जुआर बाजरा कोदो मरुआ रागी शामा आध एक सूपर फूड है जिसमें कई तरह की प्रयाप मात्रा में पूंसकत होते हैं तो स्वास्त के दिश्यों से हमारे लिए अतियां तर लाव किसी विभा के संग को त्वाधान में आयोजित उक्ति मिलेट फूड में डे मेला क्या मेला के आउसर पर आयोजित संगोष्टी को संब्ध करते हैं मनला एक ने कहा कि मारा सरकार द्वारा किये गए प्रयास की फलश्वरूप से उक्तराश्टी द्वारा वर्स तो जटेश जो हमारे शरी को स्वास तकने के लिए आतिन जरूरी होते हैं वह सभी पोसकत्त मिलेट्स में प्रचूर मातरा मिलते हैं इसलिए इसे दैनिक खान पान क्या तो में शामिल करें